Hey guys, welcome to my channel. आज हम एक डिज़ाइन के दो फ़ायदे बताएंगे। तो डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने sleeves की लंबाई चौदह इंच ले ली है और इसके मुंडे का निशान मैंने आठ इंच ले लिया है और मोरी का निशान मैंने पाँच इंच लिया है। फिर मैंने एक पट्टी ले ली है साढ़े छः इंच की और इसकी चौड़ाई भी साढ़े छः इंच है। इसका मैं कफ बनाऊंगी तो मैंने अलग-अलग पीस ले लिए हैं दो। इसको मैं फोल्ड करके साइड से सिलाई लगा लूँगी। इसी तरीके से मैं दूसरी पट्टी पे भी साइड से सिलाई लगा लूँगी। अब मैं पट्टी को सीधा कर लूँगी। फिर मैं इसके ऊपर प्रेस सिलाई लगा रही हूँ। दोनों पट्टियों पर मैं प्रेस सिलाई लगाऊंगी। आप चाहें तो कफ में बुकरम का भी यूज़ कर सकती हैं, मैंने बुकरम का यूज़ नहीं किया है। अब मैंने इसके बीच में एक निशान लगा लूँगी। इसको एक इंच से थोड़ा छोड़ के निशान लगाऊंगी मैं। पीछे के साइड भी यहाँ निशान लगाऊंगी और फिर मैं इस निशान से कफ की पट्टी को रख लूँगी। फिर इस पर सिलाई लगा लूँगी। लगभग दो इंच का गैप मैंने बीच में दिया है। दूसरे कफ पे भी मैं सिलाई लगा रही हूँ। फिर मैं इसको नीचे की तरफ करके नीचे की सिलाई ऊपर करके इस पर प्रेस सिलाई लगा लूँगी। एक्स्ट्रा कपड़े को मैं कट कर दूँगी, दोनों साइड से कट करूँगी मैं। फिर आठ इंच की मैंने एक पट्टी ले ली है जो दो इंच चौड़ी है। अब sleeves को मैं उल्टा कर लूँगी और इसके बीच में जहाँ पे हमने कप नहीं लगाया है वहाँ पे मैं पट्टी रखूँगी। नीचे से पट्टी को मैंने थोड़ा फोल्ड कर लिया है। फिर मैं इस पर पट्टी के चारों तरफ सिलाई लगा लूँगी, मतलब तीन तरफ लगानी है हमें। नीचे के साइड से हमें पट्टी को खुला रहने देना है।
फिर बिल्कुल बीच में मैं सिलाई लगाऊंगी। पट्टी के बीचा बीच में सिलाई लगा रही हूँ मैं और एक इंच लगभग पे सिलाई को रोक दूंगी मैं। फिर मैंने एक इंच चौड़ी पट्टी ली है जो बीस इंच लंबी है। इसको मैं फोल्ड करके सिलाई लगा लूँगी। सिलाई लगाने के बाद मैं झाड़ू की सीख से पट्टी को सीधा कर लूँगी। पट्टी को सीधा करने के बाद मैंने एक सेफ्टी पिन ले ली है। सेफ्टी पिन में पट्टी को मैंने डाल लिया है। फिर इसके बाद sleeves में जो मैंने पट्टी लगाई है उसमें से मैंने पिन को निकाल लिया है। एक तरफ से मैंने इसको डाला है, मैं दूसरी तरफ से इसको बाहर की तरफ निकाल लूँगी। जब तक मैं डोरी को निकाल रही हूँ, जब तक जब तक आप वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको डिज़ाइन कैसा लगा है। फिर मैं इसको सुई से अटैच कर लूँगी। दोनों डोरियों में मैं इसको अटैच करूँगी। डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हो गया है। अगर आपको छोटी sleeves पहनना पसंद है तो आप इस तरीके से इसको नीचे की तरफ करके डोरियों को बांध लेंगे। और अगर आप लॉन्ग sleeves पहनना चाहते हैं तो इसको ऊपर की तरफ कर देंगे हम और फिर हम डोरियों को बांध लेंगे। इस तरीके से आप दोनों तरीके से इसको पहन सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें।